हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों एनआईटी की तरफ से, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की तरफ से दोस्तों रिक्रूटमेंट Notification निकाला गया है। 129 वैकेंसीज हैं नॉन टीचिंग स्टाफ की, जिसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। रिजर्वेशन के बेनिफिट भी आपको मिलेंगे, आप कहीं से भी हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड से आपको आवेदन करना है और यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस में आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद जो है वो ट्रेड टेस्ट और फिर आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो डिटेल में बात करेंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, सिलेक्शन प्रोसेस की, कैसे आपको अप्लाई करना है उसके बारे में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़े, एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी हम लोग जो है वो कोई वीडियो बनाएं, उसको पोस्ट करें तो आपको Notification आपके फ़ोन पे मिल जाए। और अगर आप टेलीग्राम पे हैं तो टेलीग्राम पे भी हमें फॉलो करना मत भूलिएगा। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस रिक्रूटमेंट की बात करें तो तेलंगाना स्टेट वारंगल में जो है यहाँ पे लोकेशन आपका रहेगा। 16/8 को इसका Notification आया है, लेकिन जो आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट है वो 23/8/2021 है। 23 तारीख से आवेदन शुरू होंगे और 23/9 तक चलेंगे और इसी के बीच में आपको अप्लाई करना पड़ेगा। अगर बात करें वैकेंसीज की तो 129 वैकेंसीज है शायद, जिसमें कि सीनियर मेडिकल ऑफिसर की है, असिस्टेंट रजिस्ट्रार की है, असिस्टेंट इंजीनियर की है, सुपरिटेंडेंट की है, technical assistant, junior engineer, SAS assistant, senior technician, technician, junior assistant. और सबसे ज़्यादा वैकेंसीज जो हैं वो टेक्नीशियन के लिए है, जूनियर असिस्टेंट के लिए है। इसके अलावा 27 वैकेंसीज टेक्निकल असिस्टेंट के लिए। तो ये तीन मेन जॉब्स हैं, ये 5 नंबर की, ये 10 नंबर की और 11 नंबर की, जिसमें थोड़ी वैकेंसी ज़्यादा है और आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो अच्छी खासी आपको सैलरी भी मिलेगी। डिटेल में बात करते हैं, उन्हीं रिक्रूटमेंट्स के बारे में बात करेंगे जिनमें एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। जिनमें एक्सपीरियंस मांगा गया है उनके बारे में हम लोग इस वीडियो में बात नहीं करने वाले हैं, उसके लिए आप खुद जाके Notification देख लीजिए। अगर आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं और आप एज ए एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट आवेदन करना चाहते हैं उन पोजीशंस के लिए। सबसे पहली पोजीशन है फ्रेशर्स के लिए टेक्निकल असिस्टेंट, 5 नंबर की पोस्ट, 27 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है, 35,400 आपको सैलरी मिल जाएगी, साथ में अलाउंस अलग से मिल जाएंगे। 30 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। आपने बी बी टेक कर रखी है कंप्यूटर साइंस में, इंजीनियरिंग में इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग कर रखी है, electronics and communication engineering, electrical and electronics engineering, mechanical, civil, metrology, उसके अलावा मटेरियल इंजीनियर, केमिकल, बायोटेक्नोलॉजी, ये सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। अगर इनमें से कुछ नहीं करा है तो एमसीए वाले बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये भी नहीं करा है तो मास्टर डिग्री आपके पास फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से 50% के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए। अगर बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की तो आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो यहाँ पे जो है वो रिटन टेस्ट होगा, प्राइमरी एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद स्टेज 2 एडवांस टेस्ट होगा और उसके बाद आपका स्किल टेस्ट, ट्रेड टेस्ट जो है वो लिया जाएगा। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के साथ सिलेक्शन प्रोसेस है। हर एक पोस्ट का अलग अलग उन्होंने बताया है, खुद भी आके आपको चेक करना पड़ेगा।
जूनियर इंजीनियर के लिए आठ पोस्ट हैं, तीस साल maximum age limit, B BTech कर रखी है सिविल में, इलेक्ट्रिकल में आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। और ये सारी रिक्रूटमेंट कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेंगी दो साल के लिए और आगे भी इसको कंटिन्यू करा जा सकता है अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है तो। स्टूडेंट एक्टिविस्ट की पोस्ट है, स्पोर्ट्स एस असिस्टेंट जिसको आप बोल सकते हैं, जिसमें कि आपको सेम सैलरी थर्टी फाइव थाउजेंड मिलेगी, साथ में अलाउंस मिलेंगे। तीन वैकेंसीज हैं, तीस साल मैक्सिमम एज लिमिट मांगी गई है, बैचलर डिग्री फिजिकल एजुकेशन में है, आप अप्लाई कर सकते हैं। लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के लिए दो वैकेंसीज है, तीस साल maximum age limit, bachelor degree कर रखी है आपने साइंस में, आर्ट्स में, कॉमर्स में, आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। या आपने bachelor degree library and information sciences में ले रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर टेक्नीशियन की बात करें तो उन्नीस वैकेंसीज है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, thirty three year maximum age limit और डिप्लोमा कर रखा है आपने सिविल में, इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में, कंप्यूटर साइंस में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, आईटी में, तीन साल का आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने बी बीटेक कर रखी है इन्हीं में से किसी डिसिप्लिन में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है, यानी कि ज़्यादा प्रेफर जो है वो डिग्री वालों को करा जाएगा, लेकिन डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। और उन्नीस वैकेंसीज यहाँ पे हैं। टेक्नीशियन के लिए यहाँ पे सताईस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। टोटल वैकेंसीज थर्टी फोर हैं और यहाँ पे इक्कीस हज़ार सात सौ आपको जो है वो सैलरी मिलेगा, साथ में अलाउंस मिलेंगे अलग से। और यहाँ पे डिप्लोमा है आपने कर रखा सिविल में, इलेक्ट्रिकल में, मैकेनिकल में, कंप्यूटर साइंस में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, आईटी में, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये नहीं है तो टेन प्लस टू के साथ आपने आईटीआई का कोर्स कर रखा है एक साल का, सिविल का, इलेक्ट्रिकल का, मैकेनिकल का, इलेक्ट्रॉनिक्स का, फोटोग्राफी का, डीएमएलटी का, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग कर रखी है, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें भी बीई बीटेक वाले एलिजिबल हैं। अगर आपने डिप्लोमा नहीं करा, आपने बीई बीटेक करी है तो बीई बीटेक के साथ भी आप सेम डिसिप्लिन के साथ अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर असिस्टेंट के लिए दोस्तों यहाँ पे जो है वो टेन प्लस टू मांगा गया है, साथ में टाइपिंग स्पीड आपकी थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए कंप्यूटर के ऊपर, और वर्ड प्रोसेसिंग स्प्रेडशीट की आपको जानकारी होनी चाहिए। उन्नीस वैकेंसीज है टोटल, इक्कीस हज़ार सात सौ सैलरी आपको मिल जाएगी, साथ में अलाउंस अलग से, जिसमें कि टी ए, डी ए और अदर अलाउंस, तो अच्छी खासी सैलरी मिल रही है। एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है वन थाउजेंड रुपीज़ अनरिजर्व के लिए और ओबीसी के लिए अगर आप जो है वो शुरुआत की जो पोस्ट है उसके लिए अप्लाई करना वाले हैं, जैसे कि एक नंबर की और दो नंबर की। बाकी अगर आप सीरियल नंबर तीन से लेकर ग्यारह तक पाँच सौ रुपये मात्र फीस रखी गई है। ध्यान दीजिएगा, सीरियल नंबर तीन से लेकर ग्यारह तक की जितनी भी पोस्ट है उसमें पाँच सौ रुपये फीस जो है आपको पे करनी है ऑनलाइन मोड से। और बाकी अगर आप एससी से आते हैं, एसटी से आते हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं या वुमेन कैंडिडेट हैं, चाहे किसी भी कैटेगरी के हैं, तो आप बिल्कुल भी फीस नहीं देनी है आपको, बिना फीस के आपको अप्लाई करना पड़ेगा। उसके अलावा दोस्तों अप्लाई करने के लिए तेईस तारीख जो है वो रखी गई है, तेईस तारीख से आप आवेदन कर पाएंगे, ग्यारह बजे शुरू हो जाएंगे और तेईस नौ तक चलेंगे और इसी के बीच में आपको अप्लाई करना पड़ेगा। तो ये सारी जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, Notification में सारी चीज़ें लिखी गई हैं, आप ज़रूर रीड करिएगा अगर आप इसके लिए आवेदन करने वाले हैं। बाकी मेन मेन चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं।
लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जाके इसको रीड करिए और अगर आप एलिजिबल होते हैं तो तेईस तारीख से जाके ज़रूर इसके लिए आवेदन करिएगा। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में, यही लिखा गया उनकी Notification में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। और ज़्यादा Job Update के लिए आप चाहें तो हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से। तब तक आप अपना ख्याल रखिए।